हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है सभी लोगों का कल की डेटा एनालिसिस वीडियो में।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का।
दोस्तों चलिए शुरू करते हैं कल की एनालिसिस। जानते हैं कि डेटा कैसे आए हैं, बाजार में हमें किस लेवल के ऊपर फोकस करना चाहिए, कहाँ पे ट्रेड लेना सही होगा। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि लास्ट वाले सेशन में मैंने बहुत ही क्लियरली मेंशन किया था कि कुछ नहीं समझ में आएगा तो कुछ नहीं करना है, लेकिन बाई अवॉइड करना है। अभी बहुत लोग गिफ्ट निफ्टी को देख रहे होंगे और पता चल गया होगा कि कल की जो शुरुआत होगी वो होपफुली गैप डाउन से होने वाली है। तो ऐसे इमीडिएटली या बिल्कुल सडनली कोई फॉल नहीं आते हैं, उसके लिए कुछ पैरामीटर होते हैं जो कि हम दो दिन से कवर कर रहे थे और आपको व्यू जो है क्लियर दे रहे थे कि यहाँ पे आपको कॉशियस होने की जरूरत है। बाकी जिसके पास कुछ है स्विंग के लिए चाहे तो एक बार प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। और एग्जैक्ट देखिए डॉट टू डॉट लेवल से ही आपको यहाँ पे मिल रहा है छोटा मोटा करेक्शन, और जहाँ से मार्केट ने रिकवरी की थी वहीं से हमने बाई भी इनिशिएट किया था। तो इस टाइप के किसी भी व्यू के लिए फ्यूचर में आप फर्स्ट टाइम क्लिक किया है जरूर जो है यहाँ पे सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपको ये सारे व्यू मिल सके। टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और एक हमने कैश की कॉल जो कि आने वाले दो साल में एक साल में आपके कैपिटल को प्रोबेबली जो है डबल कर सकती है, और अगर चार से पाँच साल का टाइम होराइजन रहे तो फोर टू फाइव टाइम का फिर रिटर्न ये स्टॉक बना सकता है, जो कि आज हमने लिंक के माध्यम से दिया हुआ है। बहुत दिनों के बाद बहुत लोगों की डिमांड आ रही थी, तो उसके बाद आज हमने सिर्फ एक कॉल जो है जनरेट की है। इसमें बेसिकली दो स्टॉक हैं वन टाइम फीस के साथ। लिंक नीचे यहाँ पे पिंग होगा या टीजी पे मूव करके, और ये मैसेज पड़ा हुआ है तो यहाँ पे क्लिक करके आप उसको देख सकते हैं। अब चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे समरी की। तो यहाँ पे देखिए जो भी क्लाइंट हैं इनके इंडेक्स फ्यूचर में दोस्तों शॉर्ट हैं, कॉल में सेलिंग है, पुट में भी सेलिंग है, स्टॉक फ्यूचर में भी सेलिंग है। FII की बात करेंगे, फ्यूचर पे लॉन्ग किया, कॉल पे सेलिंग की, पुट पे सेलिंग की, स्टॉक फ्यूचर पे लॉन्ग किया। प्रो की बात करेंगे तो फ्यूचर सेल किया, कॉल लॉन्ग किया, पुट भी लॉन्ग किया और स्टॉक फ्यूचर सेल किया। DI की बात करेंगे, फ्यूचर सेल, कॉल पे छोटी सी क्वांटिटी सेल, पुट को लॉन्ग किया है, स्टॉक फ्यूचर पे लॉन्ग है। तो क्लाइंट तो यहाँ पे जो है मिक्स टू बियरिश है, मैक्सिमम पोजीशन बियरिश की है। FII यहाँ पे मिक्स टू बुलिश दिख रहे हैं और प्रो मिक्सअप के साथ हैं, दोनों की पोजीशन बनाई हुई है। लेकिन अभी हम मेन डेटा पे चलेंगे तो वहाँ पे हमें क्लियरिटी आ जाएगी कि बेसिकली ये लोग एम टू एम बेसिस पे शॉर्ट है कि लॉन्ग है। उसके पहले सेगमेंट वाइज जो पोजीशन है उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले इंडेक्स फीचर पे देखेंगे, क्लाइंट का दोस्तों सिक्सटीन थाउजेंड का शॉर्ट सेल है फ्यूचर पे, DI के पास नाइनटीन थाउजेंड का शॉर्ट सेल है, FII के पास फिफ्टी वन थाउजेंड का लॉन्ग है और प्रो के पास फिफ्टीन थाउजेंड की सेलिंग है। अब बात करेंगे कॉल की, इंडेक्स कॉल की, तो क्लाइंट के पास टू थर्टी की जो है सेलिंग है, FII के वन फोर्टी टू लॉन्ग है, फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी रिड्यूस हो गई है और प्रो के भी लॉन्ग आए हैं एटी एट थाउजेंड। अब पुट की बात करेंगे तो क्लाइंट के पास टू फिफ्टी फोर जो है पुट सेल है, FII के पास वन एटी फाइव जो है यहाँ पे पुट लॉन्ग है, प्रो के पास एटीन थाउजेंड पुट जो है लॉन्ग है। स्टॉक फ्यूचर की बात करेंगे तो क्लाइंट के पास सिक्सटीन लाख जो है लॉन्ग है, DI के पास ट्वेंटी वन लाख दोस्तों शॉर्ट सेल है, FII के पास टू थर्टी नाइन जो यहाँ पे लॉन्ग है और प्रो के भी टू नाइन्टी फाइव लॉन्ग है। तो स्टॉक फ्यूचर के बेसिस पे भी FII ने लॉन्ग किया है और FII हमेशा ऐसा लग रहा है कि उसको मार्केट के अगेंस्ट पोजीशन को कैरी करनी है। जब मार्केट बढ़ रहा था तो सेलिंग पोजीशन थी, अब मार्केट थोड़ा करेक्शन का इंडिकेट कर रहा है छोटे मोटे प्रॉफिट बुकिंग की, तो FII जो है यहाँ पे लॉन्ग ऐड कर रहे हैं। तो अब आइए हम इस डेटा को थोड़ा सा जो है ब्रेक करते हैं, इस डेटा का जो है इनसाइट देखते हैं कि किस ट्रेडर के पास क्या पोजीशन है। तो सबसे पहले क्लाइंट के पास 16,000 जो है इंडेक्स फ्यूचर की जो है सेलिंग है, 230 की जो है यहाँ पे कॉल की सेलिंग है और साथ में 254 यहाँ पे पुट भी सेल है। सो अब जो है टोटल एम टू एम हो जाएगा 8000। तो इनके पास एम टू एम बेसिस पे तो 8000 लॉन्ग है, अलग अलग सेगमेंट में अलग अलग जो है सेलिंग की पोजीशन है कॉल पे पुट पे। तो इनके डेटा मल्टीपल हैंड के होते हैं, डेटा बदले हैं, लेकिन कंसोलिडेटेड जो डेटा है वो अभी भी लॉन्ग है, या कह सकते हैं कि बिल्कुल न्यूट्रल है, क्योंकि 8000 क्वांटिटी कुछ खास है नहीं। अब बात करेंगे दोस्तों FII की, तो FII के पास देखिए 51,000 इंडेक्स फ्यूचर लॉन्ग है, इसके बाद 142 इनके पास कॉल लॉन्ग है और 185 इनके पास पुट भी लॉन्ग है। सो टोटल जो इनका एम टू एम हो जाएगा, इनके पास भी दोस्तों केवल और केवल 7000 की जो क्वांटिटी है वो लॉन्ग की है। अब बात करेंगे दोस्तों प्रोपराइटर की, तो इनके पास देखिए 15,000 इंडेक्स फ्यूचर सेल है, इसके बाद 88,000 इनके पास कॉल लॉन्ग है और 18,000 इनके पास पुट लॉन्ग है। सो टोटल जो इनका एम टू एम हो जाएगा 54,000 इनके पास भी लॉन्ग है। सो दोस्तों एम टू एम बेसिस पे हर एक पार्टी के पास काफ़ी कम पोजीशन आ रही है। अगर देखेंगे सेगमेंट वाइज तो कहीं कहीं पोजीशन ज़्यादा है, जैसे FII के पास पुट ज़्यादा है, कॉल कम है, लेकिन फ्यूचर सेल है। क्लाइंट के पास देखेंगे तो कॉल की सेलिंग अच्छी है, पुट की भी सेलिंग उतनी है, तो लॉन्ग और जो भी शॉर्ट का ये कटपिट के न्यूट्रल हो जाएगा। प्रोपराइटर के पास कॉल ज़्यादा लॉन्ग है, पुट कम है, फ्यूचर जो है थोड़ा सा सेल है। तो डेटा इस हिसाब से दोस्तों कि इंट्राडे में मौके मिलेंगे। अब बाज़ार अगर गैप डाउन करेगा तो I think थोड़ी देर के लिए वो न्यूट्रल रह जाएगा और उसके बाद फिर एक डायरेक्शन लेगा। तो बेस्ट ट्रेड बनेगा कि आफ्टर कंसोलिडेशन जिस साइड मूव आएगी उस साइड हम ट्रेड लेंगे, क्योंकि उसके बाद वो क्या करेगा कि जिस हिसाब से ट्रेडिशन ट्रेडर जो है अपने पोजीशन डालेंगे उस हिसाब से मूव करेगा, क्योंकि ट्रैपिंग बहुत कम लो की रहेगी क्योंकि डेटा न्यूट्रल है। तो जैसे गैप डाउन खुला तो एनी साइड पॉसिबिलिटी है कि ऊपर जा सकता है, नीचे भी जा सकता है। तो हम देख के ही काम करेंगे और उसके लिए हमें लेवल की बहुत ज़रूरत पड़ेगी। तो निफ्टी का जो रेजिस्टेंस है दोस्तों 22,820 का है, सपोर्ट है दोस्तों 22,666 का। अब इसको दोस्तों हम थोड़ा स्मॉल टाइम फ्रेम पे स्विच कर देते हैं। दोस्तों निफ्टी पे आगे बढ़ने से पहले एक हमने ट्विटर पे जो है एक पोल लिया था, एक क्वेश्चन पूछा था आप सभी लोगों से, जो कि लर्निंग प्रोस्पेक्टिव से था। क्वेश्चन ये था दोस्तों कि यहाँ पे अगर हम इंटरेस्ट रेट बढ़ता हुआ देखेंगे तो बॉन्ड की जो प्राइस होगी वो क्या होगी, घटेगी कि बढ़ेगी। अगर आप देखेंगे तो दोनों जो आंसर है बटा हुआ है। मैं आंसर तो अभी बता दूंगा, लेकिन अपने आप को चेक कीजिएगा कि आपको पता था कि नहीं। तो यहाँ पे राइट आंसर है दोस्तों कि जब आपका इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो जो बॉन्ड की जो प्राइस है ना वो घटती है, वाइस वर्सा होता है, यानी कि घटेगा तो ये बढ़ेगा अगर वो बढ़ता है तो ये घटता है। वैसे आंसर की जो मेजोरिटी 51% वालों की ज़्यादा है, 48% जो है जिन्होंने गलत आंसर दिया है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो यहाँ पे बॉन्ड की प्राइस भी बढ़ेगी। तो ये जस्ट छोटी छोटी लर्निंग की पार्ट है दोस्तों। ये छोटी छोटी बातें दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, बिकॉज अगर आप फाइनेंशियल एसेट में डील कर रहे हैं तो आपके पास कम से कम बेसिक तो क्लियर होनी चाहिए, ताकि आप सही से जो है किसी भी चीज़ का आकलन कर सको। अब आइए हम स्मॉल टाइम फ्रेम पे स्विच हो चुके हैं, निफ्टी के ऊपर चलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल निफ्टी की जो क्लोजिंग है वो 22,732 के पास हुई है। अब देखिए बाजार चूँकि एज़ पर गिफ्ट निफ्टी 200 पॉइंट की जो है गैप डाउन दिखा रहा है, बट 200 पॉइंट का गैप डाउन होगा नहीं। आई थिंक 22,650 के पास ये ओपन होना चाहिए या 22,630 के पास। अगर यहाँ पे ओपन होता है तो इमीडिएटली जो छोटा सा सपोर्ट है 22,600 पे अवेलेबल है, तो आप अगर 30 पॉइंट के लिए सेल करना चाहते हैं तो सेल कर सकते हैं, या तो रिस्की ट्रेडर हैं तो इमीडिएटली सेल कर सकते हैं। अदरवाइज़ वेट कीजिए कि 22,585 सस्टेन होने लगे तब सेल कीजिए, कंफर्म होगा। आइदर ओपनिंग के साथ ही आप एक कैंडल देखिए एक मिनट की, तीन मिनट की, और देखिए कि नीचे आ रहा है तो वहीं हाई लगा के आप सेल कर सकते हैं। अदरवाइज़ वेट कर सकते हैं कि जब ये लेवल ब्रेक हो तब सेल करेंगे। और इसके बाद जो इमीडिएटली बड़ा सपोर्ट होगा 22,500, 500 अगर क्लोजिंग बेसिस पे जाएगा तो जो हमने टारगेट पहले दिया था सेलिंग के लिए वो यहाँ पे आ जाएगा। और अगर मार्केट खुलते के साथ ही रिकवरी दिखा दिया तो ये क्लियर सा मैसेज है कि 23,000 की तरफ जाएगा, भले हमें बाई का मौका मिले या किसी को मिले या ना मिले, लेकिन वो 23 जाके मानेगा और उसके बाद ही फिर हमें कोई नई अपॉर्चुनिटी अच्छे से मिलेगी, ऐसे भागदौड़ वाली नहीं, अच्छी वाली। अब बात करेंगे दोस्तों bank nifty की, जिसका रेजिस्टेंस है 49,595 का, सपोर्ट है 48,555 का। तो bank nifty में देखिए, bank nifty तो सीना तान के खड़ी है, लेकिन जिस हिसाब से क्लोजिंग आई है तो एक रिस्क जनरेट कर रही है। अब इसकी इमीडिएटली ओपनिंग कहाँ होती है काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि अगर 48,700 के पास हुई, जो कि पॉसिबल है, तो 700 खुद का एक सपोर्ट है, और अगर 48,600 के पास हुई तो यहाँ से इमीडिएटली सपोर्ट 48,500 पे अवेलेबल होगा। अब ये जो 500 से 600 का जो एरिया है ये कंसोलिडेशन जोन बनेगा, और जब ये कंसोलिडेट करके 48,500 ब्रेक करेगी bank nifty, तब जाके नई सेलिंग अपॉर्चुनिटी बनेगी और तब जाके हम सेल करेंगे और वो जो है प्रॉफिटेबल होगा। या तो इमीडिएटली सेल कर दे, हम लोग देखें गैप डाउन हो रहा है तो छोटा सा सेल डाले और वहीं से सेल कर दे, इमीडिएटली क्विक ट्रेड बनेगा। या तो प्रॉपर वेट करके जब मार्केट स्टेबल हो जाए, दिखेगी 48,500 सस्टेन कर रहा है, तब जाके सेल करेंगे। अदरवाइज मार्केट अगर स्ट्रेंथ दिखाया इंटरडे में रिवर्सल के लिए तो एक इमीडिएटली जस्ट एटलीस्ट कम से कम 48,800 तक के लिए हम लॉन्ग इनिशिएट कर सकते हैं। अब वो जहाँ से लेता है, 600 से लेगा तो 200 पॉइंट की जगह होगी, 550 चलेगा तो ढाई सौ पॉइंट की जगह होगी। लेकिन आप लोगों को याद होगा कि मैंने टेलीग्राम पे जो है चार्ट दिया था बहुत पहले ही, बहुत पहले मतलब लास्ट सेशन में ही, जस्ट आपकी जानकारी के लिए दिखा दूं, इसलिए मैं कहता हूं बार बार कि टेलीग्राम पे नहीं है तो ज़रूर जुड़िए, at the rate Nifty I D है। देखिए डिपेंड ये नहीं करता है कि अगर हमने चार्ट को फाइंड आउट किया तो बाजार कब गिरेगा, ठीक है, डिपेंड ये करता है कि गिरेगा कि नहीं गिरेगा, और डिपेंड ये करता है कि अगर पैटर्न बन गया तो हम पैटर्न से कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। क्लियरली बताया था मैंने कि डबल टॉप यहाँ पे बन रहा है। अब डबल टॉप बन रहा है तो यहाँ पे क्या करना है, करना यह है कि या तो इसके ब्रेकआउट होने का इंतज़ार करेंगे जो कि अच्छे से जो है 980 990 के ऊपर हो जाता है, और वहाँ से इमीडिएटली एक रेजिस्टेंस भी है 49,000, तो क्लियरिटी आएगी 49,000 के ऊपर, तब हम फ्रेश इनिशिएट करेंगे। अदरवाइज़ अगर ये रिवर्स मार के और नीचे 48,500 ब्रेक करेगा तब जाके ट्रेड बनेगा। दूसरा रिस्की ट्रेड है कि आप 48,900 पे हैं तो वहाँ से, जैसे यहाँ से आप देख सकते हैं कि गिरावट किस तरीके से आई है 900 से, तो यहाँ से जो है 49,000 के करीब से, तो यहाँ से आप सेल कर सकते हैं या यहाँ से, लेकिन चूंकि अब गैप डाउन मिलेगा तो यहाँ जगह तो मिलेगा नहीं सेल करने के लिए, तो अब हमें नेक्स्ट लेवल पे जो है सेल इनिशिएट करना होगा। तो देखिए मेरा काम ये होता है दोस्तों कि एडवांस में आपकी सहायता करना ताकि आप किसी साइड में ट्रैप ना हो। मैं हो सकता है कि कभी-कभी आपको बड़े प्रॉफिट से जो है नहीं रोकता हूँ, लेकिन छोटे-छोटे प्रॉफिट आपके हो सकता है कि हेल्ड हो जाते होंगे, स्टक हो जाते होंगे, लेकिन मेरा जो रास्ता जाता है वो सेफ्टी के साथ जाता है कि सेफ्टी भी रहे और प्रॉफिट भी रहे। अगर रिस्की है तो हम उस ट्रेड को अवॉइड करते हैं, जैसा कि हमने लास्ट सेशन में किया। डेफिनेटली हमने ऊपर के जो मूव थे उसको लूज किया, लेकिन कहीं ना कहीं अगर हम ट्रैप नहीं हुए, कोई भी हमने पोजीशन कैरी नहीं की, तो सेफ भी है ड्यू टू गैप डाउन दिख रहा है। और बाकी जिसने एज़ पर आवर डिसीजन की हम यहाँ से गिर सकते हैं, हमें यहाँ पे सेल ही करना है मौके देख के, किसी ने अगर रिस्क लेके सेल लिया तो आप देख सकते हैं कि उसकी प्रॉफिट जो है यहाँ पे दिख रही है, पॉसिबिलिटी है। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों फाइनेंस निफ्टी की। 21,855 का रेजिस्टेंस है, 21,585 का दोस्तों सपोर्ट है। ये जो सपोर्ट है दोस्तों यही हमारा ट्रिगर लेवल होगा, क्योंकि जिस हिसाब से शुरुआत लगेगी उस हिसाब से यही लेवल जो है मिलेगा हमें सेल के लिए, क्योंकि 21,600 के नीचे जब ये जाएगा तो यहाँ पे एक सेलिंग की शुरुआत हो सकती है और ये सेल के लिए बेस्ट लेवल होगा। तो जैसे ही 21,585 सपोर्ट टूटेगा हमारा सेल इनिशिएट हो जाएगा। अगर 585 नहीं टूटेगा तो हम सेल यहाँ पे अवॉइड करेंगे, वेट एंड वॉच करेंगे, लेकिन बाई नहीं करेंगे जब तक ये आराम से 21,760 को थोड़ा टाइम दे के इस तरीके से ऊपर नीचे करके और ब्रेक ना करे तब तक हम यहाँ पे बाई अवॉइड करेंगे। सेल के लिए तो जो लेवल है एक्टिवेट होगा तो हम जस्ट स्टॉप लॉस हमारे काफ़ी क्लोज में है उसको लगा के हम सेल कर सकते हैं। अब दोस्तों चलते हैं हम अपने स्टॉक पे। तो पहला स्टॉक है एनएमडीसी, जिसको हमने अपडेट के लिए लिया है। I hope जो भी रेगुलर व्यूअर उनको पता होगा कि हमने इसकी बाइंग जो इनिशिएट की थी 210 से की थी। बाकी स्टूडेंट को पर्सनली जो व्हाट्सएप पे डेवलप किया था इसके व्यू को, तो आप जो है 241 यानी कि 30 पॉइंट की मूव आ चुकी है। जो भी टीजी पे थे उनको भी पता होगा। तो आप यहाँ से एक चाहें तो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, आइदर 250 पॉसिबल है कि मिल जाए, और 250 के बाद ये नई जर्नी स्टार्ट करेगा।
और आपकी जानकारी के लिए भी बता दें कि जो मेटल इंडेक्स है उसमें काफ़ी स्ट्रेंथ देखी जा रही है, तो मेटल को अपने रडार पे लेके चल सकते हैं। अगला जो स्टॉक है जो प्रॉफिट बुकिंग के लिए डेवलप किया था, लॉन्ग टर्म में आपको पता है कि टेन थाउजेंड का टारगेट इंटैक्ट है। बाइंग हमारा स्टार्ट हुआ था थ्री एट जीरो टू के आसपास, ये हमारा पैनिक लेवल था। फाइव थाउजेंड फर्स्ट टारगेट थे जो कि बहुत पहले आ चुके हैं। फाइव थाउजेंड के बाद ये जब लेवल निकल जाएगा तो टेन थाउजेंड में कोई डाउट नहीं है, क्लियरली मेंशन किया था। बट लास्ट डे में हमने इसको प्रॉफिट बुकिंग के लिए किया था, जो कि काफ़ी तो नहीं हुआ लेकिन थोड़ा बहुत यहाँ पे गिरा है, दस बीस पॉइंट की मूव यहाँ पे आई है डाउन साइड में। अगला जो स्ट्रॉन्ग स्टॉक था एक्सिस बैंक, जिसकी हमने चर्चा की थी, वो भी साइड में रह गया। लेकिन जब इनिशियली यहाँ से हमने कवरअप किया था, जब ये रिवर्स मारा था, वहाँ से कुछ मूव हमें मिली है। इसके बाद जो हमारा उम्दा स्टॉक था कोटक बैंक, तो कोटक बैंक ने काफ़ी अच्छी जो है बेहतरीन परफॉर्मेंस की है। इनिशियली हम लोगों ने इधर से बाइंड डिप किया था, हर लेवल पे बाइंड डिप करेंगे, क्लियरली मेंशन था। उसके बाद रिटेस्ट के बाद इस लेवल पे हमने बाय इनिशिएट किया था, जो कि आपका फाइव अप्रैल से, फाइव अप्रैल से लेके अभी तक आप कह सकते हैं कि सत्रह सौ साठ से लेके अठारह सौ पच्चीस, दो सौ पॉइंट की मूव आ चुकी है कोटक बैंक में। और अगर कोई भी डिक्लाइन आएगा तो अगेन ये जो एरिया होगा ना वो फिर बाइंग के लिए यूज होगा, तो वेट एंड वॉच करके देख सकते हैं। अब एक बैंक जो कि bank nifty की दिशा जो है निर्धारित करता है वो H D F C bank, तो कहीं ना कहीं H D F C bank यहाँ पे हॉल्ट कर रहा है, वो भी रिजल्ट कमिंग डे में है जो कि जस्ट सात आठ दिन बाद है। तो अगर आपका ये इस बार फिर से अब यहाँ से मतलब जस्ट जहाँ पे खड़ा है पंद्रह सौ बीस ब्रेक कर दिया, तो फिर समझिएगा कि पॉसिबिलिटी है कि one four eight zero seven zero तक ही आ जाएगा दोबारा, और उस कंडीशन में फिर bank nifty थोड़ी सी लुढ़क सकती है। इसलिए H D F C bank को क्लोजली वॉच करना बहुत ज़रूरी है अगर आप bank nifty में ट्रेड करते हैं तो, और फाइनेंस निफ्टी में तो स्पेशली। अब दोस्तों हम चलते हैं अपने Option Chain डेटा पे। तो सबसे पहले बात करेंगे निफ्टी की, जिसकी अगली जो एक्सपायरी होगी वो एटीन अप्रैल को होगी। अगले वीक सेवनटीन को भी एक हॉलीडे मिलेगा, रामनवमी है। इलेवेंथ आज बंद था मार्केट ड्यू टू ईद। अब सेवनटीन को बाजार बंद रहेगा रामनवमी की वजह से, तो एटीन को हमारी शुरुआत होगी। तो यहाँ पे देखिए P C R one point two के ऊपर बना हुआ है। अब यहाँ पे जो टोटल कॉल की ओ आई है वो एट लाख के करीब है, पुट की ओ आई नाइन एटी टू, यानी कि डेटा अभी भी पॉजिटिव साइड, यानी कि पुट सेलर अभी भी बाजार में ज़्यादा हैं, जो कि कहीं ना कहीं स्टक होंगे। I T M पे तो कोई खास कंक्लूजन नहीं है, जो कि डीप I T M वाली है। बाकी ओ टी एम पे, डीप ओ टी एम पे पुट की राइटिंग है, कहीं कहीं एक दो बाइंग भी दिख रही है, जो कि पोजीशन कुछ खास है नहीं। I T M पे जब नज़र डालेंगे तो तीन स्ट्राइक पर राइटिंग किसी ने किया है, बहुत छोटी क्वांटिटी है। इसके बाद सारे स्ट्राइक पे जो है राइटिंग है, इसके बाद सॉरी सारे स्ट्राइक पे जो है बाइंग है। इसके बाद पुट की राइटिंग तो कंटिन्यू है। जहाँ से पोजीशन अच्छी खासी बनी है वहाँ से तो क्लियरली मेंशन दिख रहा है यहाँ पे कि बाई का हुआ है और पुट की राइटिंग हुई है, यानी कि बुलिश पोजीशन तो दबा के बनी है। तो बाजार एक बार रिकवर करने की कोशिश जरूर करेगा, अच्छा पुल बैक पॉसिबल है कि मिल सकता है। ट्वेंटी टू सेवन फिफ्टी निर्णायक लेवल है, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड की ओ आई है, सेवन फिफ्टी थ्री के आप ऊपर क्लोज हुए हैं, तो सेवन फिफ्टी थ्री और सेवन फिफ्टी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया, because seven fifty पे ही आप क्लोज हुए हैं। तो अगर आप सेवन फिफ्टी के नीचे आते हैं और सेवन हंड्रेड को ब्रेक करते हैं तो सेवन हंड्रेड का कॉल सेलर जो कि काफ़ी अच्छा फोर्टी एट थाउजेंड वो पावर में आएगा और 700 को एज ए रेजिस्टेंस बनाया जाएगा, क्योंकि 22,700 पे ही हाईएस्ट पुट आई है 67,000। इसके बाद देखेंगे तो सीधे 22,500 पुट की आई है 60,000, यानी कि 700 टूटेगा तो 500 के साइड में हमारे जाने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। और अगर 750 टूटता भी है तो 800 के पास फिर हम होल्ड कर सकते हैं। तो ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी है वो रुक रुक के है, बट नीचे जाने की ऐसी प्रोबेबिलिटी है कि इंपॉर्टेंट लेवल अगर ब्रेक हो गया तो हम थोड़ा नीचे 100-200 पॉइंट ईजिली स्लाइड हो जाएंगे। इसलिए मैंने मेंशन किया था लास्ट दो दिन से कि हम अपर लेवल पे कॉशियस व्यू जो है अप्रोच करेंगे। अब दोस्तों हम आते हैं bank nifty के ऊपर, जिसकी अगली एक्सपायरी सिक्सटीन्थ को है, जो कि सेवनटीन को हॉलीडे है, तो सिक्सटीन ट्यूसडे को ही bank nifty और फाइनेंस निफ्टी दोनों की एक्सपायरी होगी। तो यहाँ पे देखिए आईटीएम पे तो कोई खास कंक्लूजन नहीं है, ओटीएम पे पुट की राइटिंग है डीप ओटीएम पे। इसके बाद देखेंगे तो कॉल की बाइंग दिख रही है फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड से लेके seven hundred, eight hundred, nine hundred सब पे, सिर्फ एक स्ट्राइक पे सेलिंग है जो कि फोर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड है। कॉल बाइंग के बाद डीप ओटीएम से राइटिंग दिख रही है और बाकी पुट की राइटिंग है। तो इसका भी डेटा तो पॉजिटिव डेवलप हो रहा है, ये भी एक बार पुल बैक लेने की कोशिश कर सकता है। हाईएस्ट जो आई है फोर्टी नाइन थाउजेंड पे है, one lakh seventeen thousand call side से और पुट साइड से भी इसी पे है, यानी कि फोर्टी नाइन थाउजेंड एक इमीडिएटली रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। सो अगर फोर्टी नाइन थाउजेंड के जितना करीब मिले बाजार दिखे कि ना ब्रेक कर रहा है ऊपर, तो यहाँ पे एक सेल बनता है, कर सकते हैं छोटे स्टॉप लॉस के साथ। नीचे के जो लेवल हैं जहाँ पे फोर्टी एट नाइन हंड्रेड के नीचे जाएगा तो वहीं से रिस्क ओपन है। सीधे इसके बाद देखेंगे तो बड़ा ही गैप है, फोर्टी एट फाइव हंड्रेड पे ही हाईएस्ट वाई है सेवेंटी वन थाउजेंड। इसके बाद बीच में कोई रुकावट नहीं है bank nifty के लिए, तो ये काफ़ी क्रिस्टल क्लियर है, यानी कि bank nifty बहुत ईजिली जो है फोर्टी एट फाइव हंड्रेड को अप्रोच कर सकती है। अब अगर टोटल कॉल सेलर देखें तो टेन लाख के करीब हैं, पुट सेलर देखें तो टेन लाख सिक्सटी थाउजेंड। तो यहाँ पे कोई खास कॉल एंड पुट में डिफरेंस नहीं है। तो जिस साइड भी मार्केट चलेगा ट्रेडर उसी साइड पोजीशन बनाएगा और मार्केट ईजिली जो है मूव कर सकता है। इसलिए लाइव में देख के पोजीशन जो है लेंगे और ये पोजीशन जो है काफ़ी अच्छी बनती हुई नज़र आ सकती है। तो दोस्तों आज के सेशन को हम लोग यहीं पे वाइंड अप करते हैं। उम्मीद है कि कल के सेशन में आपको इस सेशन से हेल्प होता हुआ नजर आएगा। दोस्तों आप लोगों के लाइक्स काफ़ी कम आते हैं, ट्राई कीजिए, अगर हमारे वर्क हेल्पफुल है तो लाइक जरूर कीजिए हमारे मोटिवेशन के लिए। Thank you so much for watching. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सेशन में।